चलिए सर, अब डिफरेंस मोस्ट इंपॉर्टेंट, 11वीं क्लास में भी मैंने बच्चों को बोला था आएगा और आया। 11वीं के बाद अब सेकेंड ईयर में भी बोल रहा हूं कि ये डिफरेंस आता है, MOA और AOA में क्या डिफरेंस है। तो डिफरेंस देख लेते हैं, बड़ा सिंपल सा बात, अगर दोनों चीजें आपको समझ में आ गए तो डिफरेंशिएट कर पाओगे। लास्ट वाली क्लास और आज वाली क्लास को देखोगे तो इजीली डिफरेंशिएट हो जाएगा। सबसे पहले कहता है मीनिंग। देखो MOA क्या करता है, इट्स आ आपका charter of the company content, charter of the company. Sir कौन सा यूनिट है? मेरे ख्याल सेकंड यूनिट है ये, आप देख लीजिए। जब वॉइस ना आए तो हैंड रेज कर दीजिएगा, क्योंकि अभी मैंने माइक को चार्ज पे नहीं लगा रखा। कहता है it is a charter of the company content fundamental condition upon the company granted incorporation. मतलब कंपनी को बनाते समय पे इसके अंदर फंडामेंटल जो कंपनी काम करने वाला है वो लिखा होगा। इसका article of association contain the rule and regulation, differentiate तो हो ही गया। इसके अंदर फंडामेंटल क्या होता है, ग्रांटेड कैसे कंपनी चलेगा, और इसके अंदर rule and regulation how to govern. Govern मतलब क्या होता है? गवर्न मतलब चलाना। गवर्न मतलब क्या होता है? चलाना। किसको? Internal management of the company. ये कंपनी के मैनेजमेंट को चलाएगा और ये कंपनी को ही चलाएगा। दूसरा point purpose, MOA memorandum define the objective, power, company fix up to scope and extent of activity of the company. जबकि article form the by laws, laws के through of the company and provide those regulation by which object and power of the company carried out. कौन से ऑब्जेक्ट और पावर को कैरी आउट किस तरीके से किया जाएगा। आगे देखते हैं, एक मिनट, शायद यहां पे ये सेम पॉइंट आ गया ना, शायद सेम पॉइंट है, चलो कोई नहीं। ये आपने देख लिया पर्पस, मीनिंग। और क्या हो सकता है सर? MOA के अंदर 6 पॉइंट होते हैं बड़े बड़े, वो 6 पॉइंट लिख दोगे। आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में वो 6 पॉइंट नहीं होता। MOA को पास करने के लिए मे बी एसआर और OR दोनों एप्लीकेबल होता है। एसआर से भी हो सकता है, OR से भी हो सकता है। जैसे नेम क्लॉज के अंदर अगर सीजी परमिशन दे दे तो किससे करोगे सर? OR लगेगा। लेकिन आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन के लिए हमेशा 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 एसआर पास होगा। अब दोनों में जो MOA है ये रिट्रोस्पेक्टिव नहीं होगा। अगर हमने कोई पीछे से गलत काम करते आए और आज पता चला और हम बोले कि MOA को अमेंडेड कर दें यानी ऑल्टर कर दें, और वो पीछे वाले जो गलत काम किए वो ऑटोमेटिक सही हो जाएगा, ऐसा पॉसिबल नहीं है। AOA के अंदर ऐसा पॉसिबल हो सकता है, आप रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट से भी इसको अमेंड कर सकते हो। मान लेते हैं कि आपका शेयर कैपिटल का आप 14 दिन का 30 दिन का रखा था, आपने सोचा आ गई वॉइस चेक करिए, मेरे को लग ही रहा था ये बंद ना हो जाए, मे बी शायद फिर चले जाए, मैं दोबारा बोल देता हूं, तो आप प्लीज रिमाइंड कर दीजिएगा, हैंड रेज कर दीजिएगा जिससे पता चल जाए, नहीं तो मैं बोलता रहूंगा चैप्टर, बस 2 पॉइंट बता, ज्यादा बड़ा पॉइंट है नहीं। तो कंस्ट्रक्टिव नोटिस सर ये क्या होता है? मेमोरेंडम एंड आर्टिकल, इसको हम केस स्टडी इस पे अक्सर पूछा जाता है। हम अगर चलिए अब हो गया done. Okay, now voice is clear. मैं दोबारा इरेज करके बता देता हूं। Now voice is clear, फटाफट बताइए। कह रहे हैं बच्चे नहीं आ रही है। Yes okay. मेरा एग्जाम्पल था सर, एक XYZ limited company है, लिमिटेड कंपनी है, इसका MOA, आपको MOA तो पता है ना क्या होता है, मेमोरेंडम। ये पब्लिक डॉक्यूमेंट है या फिर आपका पर्सनल डॉक्यूमेंट है, ये बताइए। इसको पढ़ने के लिए क्या करना पड़ेगा? आप किसी भी कंपनी का पढ़ सकते हो जाके, कहां जाना पड़ेगा? MCA। MCA मतलब आपका वेबसाइट है MCA, ministry corporate affairs of India का एक वेबसाइट होता है जहां पे mca.gov.in करेंगे खुल जाएगा। वहां पे जिस कंपनी के ऊपर जाएंगे उस कंपनी का नाम रखिए, और इसको पढ़ने के लिए शायद मेरे ख्याल 10 रुपए का फीस होता है, I don't know अब रिवाइज हो गया हो, एक पेमेंट करना होता है और आपको उसका पूरा मेमोरेंडम मिल जाएगा। और आप ऐसे भी नहीं करना चाहते तो किसी भी कंपनी के रजिस्टर्ड ऑफिस में जाके भी इसे पढ़ सकते हैं। तो ये पब्लिक डॉक्यूमेंट है। ओके, जो इस कंपनी के डायरेक्टर थे ना, जो इस कंपनी के डायरेक्टर थे, इनके पास पावर था, इनके पास पावर था कि ये मात्र या इस कंपनी का जो डायरेक्टर छोड़ देते हैं, इस कंपनी का जो ऑब्जेक्ट था ना, ऑब्जेक्ट में लिखा हुआ था कि ये गुड्स को परचेज कर सकता है और 10 लाख रुपए से ज्यादा का सामान कभी खरीदेगा ही नहीं। 10 लाख रुपए से जब ज्यादा का सामान होगा तो पहले उसकी पेमेंट करेगा फिर खरीदेगा, ये लिखा हुआ था इसमें बात। किसमें? कंपनी के MOA के, क्योंकि ये पब्लिक डॉक्यूमेंट है, ऑब्जेक्ट क्लॉज के अंदर ये लिखा था कि कंपनी कभी भी 10 लाख रुपए से ऊपर का सामान नहीं खरीदेगा। एक व्यक्ति, एक पर्सन, यानी हमारा एक व्यक्ति जो कि हमें सप्लाई करता है गुड्स, और इस कंपनी का डायरेक्टर, दोनों की अच्छी बातचीत है, दोनों अच्छे तरीके से एक दूसरे को जानते हैं, पहचानते हैं। और इस व्यक्ति को, जो ये पर्सन है, जो दुकानदार है, इस दुकानदार को लगता है ये सर कंपनी तो इस डायरेक्टर का ही है, जो ये कहेगा वही होना है। डायरेक्टर ने बोला कि भैया कुछ सामान उधार चाहिए दे दो, आपको पेमेंट हो जाएगा। दुकानदार ने बोला हाँ सर बताओ कितने का सामान देना है। डायरेक्टर ने बोला 50 लाख रुपए का उधार सामान दे दो, और इस व्यक्ति ने इसको 50 लाख रुपए का सामान दे दिया। अब आया पेमेंट मांगने की टाइम। जब पेमेंट मांगने का टाइम आया तो डायरेक्टर ने उसे दिए 10 लाख रुपए। पर दुकानदार ने, जिसने हमें सामान उधार बेचा था रॉ मटेरियल, उसने बोला था सर 50 लाख का माल बेचा है हमने, 50 लाख रुपए देने थे, आप 10 लाख क्यों दे रहे हो? क्योंकि जब इनका मीटिंग हुआ, शेयर होल्डर की जब मीटिंग हुआ, डायरेक्टर को बुलाया गया, बोला भैया डायरेक्टर कितने का उधार लिया गया है? बोला गया भैया डायरेक्टर ने बोला 50 लाख का। शेयर होल्डर ने बोला सर 50 लाख का तो हमारा ऑब्जेक्ट क्लॉज ही अलाउड नहीं करता कि 50 लाख रुपए का सामान उधार ले लो। हमारे लॉ के अंदर, हमारे MOA के अंदर लिखा हुआ है कि आप सिर्फ 10 लाख रुपए का सामान उधार ले सकते हो, तो आप जाके क्रेडिटर को मात्र 10 लाख रुपए दो। भाई डायरेक्टर ने जाके इसको कितने रुपए दे दिए? 10 लाख रुपए दे दिए। अब इसने बोला भाई 40 लाख रुपए, बोला 40 लाख रुपए तो आपको मिलेंगे नहीं। इसने क्या करा, कंपनी पे केस फाइल कर दिया कि मेरे पैसे इसने नहीं दिए। उस केस में जो कोर्ट का वर्डिक्ट या कोर्ट का जजमेंट आया कि भाई AOA में क्लियरली मेंशन था कि कंपनी सिर्फ और सिर्फ 10 लाख रुपए का ही उधार माल खरीद सकता है और इसको पढ़ने का आपके पास अवेलेबल था सारी फैसिलिटी, आपको पढ़ के इस कंपनी के साथ डील करना चाहिए था। ये आपकी गलती है कि आपने इसे 50 लाख का माल दिया, आपको सिर्फ 10 लाख ही कंपनी पेमेंट करने के लिए लाइबल है, इसके ऊपर नहीं पेमेंट करेगा। आपको जिससे रिकवर करना है करिए, आप कंपनी के अगेंस्ट कोई केस फाइल नहीं कर सकते। यानी उस केस में कंपनी केस जीत गया।
तो इसको ही बोला गया क्या sir, constructive notice to memorandum of article. यानी ये नोटिस क्या प्रोवाइड करता है, ये कंपनी को बचाता है कि अगर किसी कंपनी के मैनेजमेंट ने कंपनी के पावर के बियॉन्ड कोई कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है तो कंपनी के ऊपर कोई केस नहीं कर सकता। वो कहेगा भैया हमारे पावर में तो ये चीजें करना ही नहीं था, इसे आप पढ़ सकते थे। तो फटाफट से देखते हैं क्या कहता है। कहता है the doctrine, doctrine बताया था पिछली क्लास के अंदर, डॉक्ट्राइन क्या होता है, एक्टिविटी, अल्ट्रा वायरस मतलब बियॉन्ड the power. कहता है doctrine of constructive notice is based on the rule down in Eastern and case जो था हमारा, यहां का केस नहीं है, इंग्लैंड का केस था ये, ठीक है। Whereby a person dealing with a company, जहां पे एक कंपनी के अंदर डील कर रहा था, डीम टू नो the आपका content of the company memorandum of association, और उस कंपनी जो डील कर रहा था कंपनी के साथ, उस व्यक्ति को मान लिया जाता है कि भैया तेरे को कंपनी की सारी नॉलेज है, तूने कंपनी की सारी बातें पढ़ी हुई है। And article of association, the memorandum and article of association of every company registered with the registrar of company के पास अवेलेबल है। The office of registrar, the public office, जो कि पब्लिक ऑफिस पे जो उसका है वहां पे भी अवेलेबल है। Hence memorandum of article of association become a public document. It is the therefore the duty of person dealing with, जो पर्सन हमसे डील कर रहा है उसकी ड्यूटी बनता है तू पढ़ के आता। Duty dealing with the company, inspect the public document, उसको पढ़िए, मेक श्योर करिए his contract जो भी होगा उसके साथ आपका confirm with the their provision, उसके प्रोविजन के अकॉर्डिंग करिए, as observe by the lord. इसके अंदर क्या कहता है जजमेंट जो आया था, whether a person actually read them or not, चाहे वो व्यक्ति एक्चुअल में पढ़ रखा हो या नहीं पढ़ रखा हो। सामने वाला व्यक्ति बोलता है सर हम पढ़े लिखे तो है नहीं, हमें कैसे पता चलेगा? तो बोलता है भैया ये सब नहीं चलेगा यहाँ पे, आप किसी से पढ़वा सकते थे, ये आपकी जिम्मेदारी बनती है। He is to be the same position if he had read them. Every person will be presumed that know the content of the document. मान लिया जाता है तुम्हें पता था, तुम्हें पता हो चाहे ना पता हो। Another effect of these rule is to be person dealing with the company take not only the read the document, बिना read करे, but also have understood them according to the their proper meaning. सिर्फ पढ़ना नहीं है, उसका मीनिंग भी समझ लेना है। ऐसा नहीं कि सिर्फ पढ़ के आगे चले गए, जैसे हम क्या करते हैं लॉ के जैसे कुछ चीजें याद करके चले गए, समझ नहीं आया, भैया समझ भी लेना, फिर बाद में मत बोलना इसका मतलब समझ में नहीं आया।
Further share is constructive notice not merely to memorandum and article. वो नोटिस नहीं, कंस्ट्रक्टिव नोटिस है मतलब एक 100% एविडेंस आपके पास अवेलेबल है, but also all the document such special resolution particular of the charges which required by the act the registered with the registrar, but there is no notice document which are filed only for the records. इसके ऊपर एक केस स्टडी भी है, इस पे से क्वेश्चन जो बनेगा ना वो केस स्टडी बेस बनेगा कि मान लेते हैं एक व्यक्ति ने ऐसा काम किया, उसके मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन या आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में ऐसी ऐसी बातें लिखी थी, उसने उसके बियॉन्ड होके, जैसा मैंने केस बताया ना, उस केस में पूछा जाएगा बताओ क्या कंपनी को इसमें रिलीफ मिलेगा कुछ या company have to pay ₹50 lakh. तो जनरली इसको देख के तो हर बच्चा बोलेगा कंपनी को देने पड़ेंगे 50 लाख रुपए, और जहां बच्चे ने इस हिसाब से, भावनाओं के हिसाब से अगर आंसर दे दिया तो आंसर मिलेगा नहीं उसे, क्योंकि देख के तो यही लग रहा है कि भैया 50 लाख देने चाहिए उसने खरीदे माल, जबकि लॉ कहता है भैया नहीं देना चाहिए। ठीक है, तो इसके अंदर मोटी मोटी बातें, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, कई बार पूछा जा चुका है एग्जाम में, आप 10 ईयर वगैरह पास्ट ईयर के पेपर देख सकते हैं। एक इसके बाद आया indoor management, यानी इसका एक्सेप्शन, जो कंस्ट्रक्टिव नोटिस है उसका एक्सेप्शन आया। उसका एक्सेप्शन क्या आया कि भाई हर व्यक्ति को हर बातें बाहर वालों को नहीं पता होगी। कंपनी के अंदर कब मीटिंग हो रहा है, आप एक नॉर्मल दुकानदार हो, कंपनी कब मीटिंग कर रहा है, कब कानून बदल रहा है, कब नाम चेंज कर रहा है, कब क्या कर रहा है, उसको थोड़ी सारी बातें पता होगी, बस मोटी मोटी बातें पता कर सकता है वो। तो अगर ऐसा कोई डील करा उसने जो कि कंपनी का इंटरनल बातें थी, और फिर कंपनी बोले हमारे मैनेजमेंट ने तो डिसाइड किया था कि इतने से ज्यादा का लोन वगैरह नहीं लेंगे, तो इस केस में कंपनी नहीं बच सकता, इस केस के अंदर उसको कंपनी को पेमेंट करना पड़ेगा। यानी ये एक्सेप्शन है उसका। पिछले वाला क्या कहता था कंस्ट्रक्टिव नोटिस, वो कहता था कि भैया कंपनी को पेमेंट नहीं करना, किसके लिए था वो, कंपनी के फेवर में था, और ये किसके आ गया, कंपनी के अगेंस्ट में आ गया। जैसे देखो इसके ऊपर भी एक था, इंग्लैंड का केस था, इंग्लैंड केस वर्की तुर्कवान केस स्टडी था, और ये हमेशा फेमस हुआ था, ये बहुत पॉपुलर है, इसी के ऊपर आपका क्वेश्चन आ सकता है। उसके अंदर हुआ क्या था जनरली, अगर मैं थोड़ा सा डिस्कस करूं उस केस लॉ के बारे में, वहां पे था कि मैनेज बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जो था उसको परमिशन था कि वो ना बॉन्ड इशू कर सकता है।
लेकिन लॉ के अंदर ये मेंशन ही नहीं था कि वो कितने का बॉन्ड इशू करेगा, सिर्फ था बॉन्ड इशू कर सकता है। और बोर्ड ऑफ डायरेक्टर ने क्या करा, 2000 रुपए का, 2000 पाउंड, क्योंकि ये इंग्लैंड का केस है, 2000 पाउंड का उसने बॉन्ड इशू कर दिया। और बॉन्ड का मतलब एक तरीके से डिबेंचर इशू कर दिया, लोगों से पैसे ले लिए। अब बॉन्ड इशू करने के बाद इसके पास पावर का बेनिफिट करा, ये चला गया एजीएम के अंदर, और एजीएम के अंदर इसने डिस्कस किया, एजीएम के अंदर बातें की, और एजीएम के अंदर मीटिंग में जब वोटिंग हुआ, जब रेजोल्यूशन पास किया गया, तो शेयर होल्डर ने क्या करा, इसको रेजोल्यूशन पास करने से मना कर दिया। बोला भैया हम तो नहीं इस बॉन्ड को वैलिड मानते हैं, बॉन्ड इनवैलिड है। तो ये जो रेजोल्यूशन पास हुआ वो एजीएम में हुआ। कंपनी ने फिर कहा इससे कि भैया आपके जो 2000 पाउंड, ये 1857 की बात है, तब 2000 बहुत मायने रखता था। कंपनी ने कहा कि भैया हम ये 2000 की पेमेंट नहीं करेंगे आपको, बॉन्ड को, जो बाहर वाले आउटसाइडर थे, आउटसाइडर को बोला हम पेमेंट नहीं करेंगे। आउटसाइडर ने कोर्ट में केस फाइल किया, बोला सर देखो ये यहाँ पे जब हमने MOA पढ़ा तो उसमें लिखा था कि बॉन्ड इशू कर सकता है, तो हमने खरीदा ना, लेकिन अब इनका इंटरनल मीटिंग हो रहा है, वहां पे शेयर होल्डर कह रहे हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसा पास ही नहीं हुआ, क्योंकि कोई भी काम बिना रेजोल्यूशन के हो ही नहीं सकता, तो अब हमारी तो कोई गलती नहीं है। तो इस सिचुएशन के अंदर कोर्ट ने फैसला लिया, कहा कि भैया आप कंपनी, आप लाइबल हो सभी बॉन्ड होल्डर को पेमेंट करने के लिए, क्योंकि ये आपका इंटरनल मामला था, इंटरनल मामले का बाहर वाले को कैसे जानकारी हो सकती है, तो बाहर वाले इनोसेंट है, आपको उनका पेमेंट करना पड़ेगा। अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर और कंपनी की क्या लड़ाई चलती है वो आप दोनों समझिए, लेकिन बाहर वाले को आपको पेमेंट करना पड़ेगा। तो दो केस लॉ हो गए। पहले वाला क्या था, कंपनी को सिक्योर कर रहा था, और ये किसको कर रहा है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को। ऐसे सिचुएशन में देखिए क्या कहता है, the doctrine of indoor management is exception to the rule of constructive notice. पिछले वाले का, as per the doctrine person dealing with the company bound to the read only the public document. जो हमसे डील कर रहा है सिर्फ पब्लिक डॉक्यूमेंट पढ़ सकता है। He will be not affected by the irregularity of internal management of the company. Internal management में क्या चल रहा है उसके बेसिस पे ये एप्लीकेबल नहीं होगा। सर ये क्या था, एक्सेप्शन केस था। इसका भी एक्सेप्शन केस आया कि कुछ बातें ऐसे हैं जहां पे अगर इंटरनल मैनेजमेंट कुछ कर रहा है तो उस केस के अंदर कंपनी लाइबल नहीं होगा। इसका एक केस और आया था, केस लो नेम याद नहीं एग्जैक्ट, आपको मैं नोट्स में दे दूंगा। उसने क्या करा था, मान लिया जाए XYZ limited company ने क्या करा था कि उसने शेयर इशू कर दिए थे, और शेयर सर्टिफिकेट पे मेंशन था, AOA में, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में मेंशन था कि शेयर सर्टिफिकेट जब कभी भी इशू होगा उस पर 3 लोगों के साइन होंगे, कंपनी सेक्रेटरी के होंगे, कंपनी के प्रमोटर के होंगे, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर के होंगे। 3 लोगों के साइन होने हैं इस शेयर सर्टिफिकेट पे। लेकिन कंपनी सेक्रेटरी ने क्या करा, इसके ऊपर एक तो अपने साइन कर दिए और 2 डायरेक्टर के और जो प्रमोटर के उनके खुद फोर्ज साइन कर दिए, मतलब नकली। तो फोर्ज साइन के केस में अब वो शेयर इशू कर दिया पब्लिक को, पब्लिक ने जब पैसे मांगा तो कंपनी और पब्लिक के बीच में क्या हुआ, केस हो गया। तो ऐसे सिचुएशन में क्या होगा कि कोर्ट का वर्डिक्ट आया है कि भाई शेयर होल्डर आपको कंपनी पेमेंट करने के लिए लाइबल नहीं होगा, क्योंकि ये फ्रॉड तो आपके साथ भी हुआ है और कंपनी के साथ भी हुआ है, तो इसके लिए कंपनी लाइबल नहीं है, आपको इसका पेमेंट करने के लिए लाइबल होगा जिसने इसके ऊपर सिग्नेचर फोर्ज किया है, उसके ऊपर आप केस करके पेमेंट ले सकते हैं। तो यहां पे देखिए किसको, कंपनी को बेनिफिट मिल गया यहां पे, यानी उसका भी क्या हो गया, ये एक्सेप्शन केस हो गया एक तरीके से। ऐसे ही होता है हमारा इरेगुलरिटी, बॉन्ड वगैरह इशू कर दिया, तो कुछ एक केस लॉ है इसके अंदर लास्ट में। तो सर मोटा मोटा अगर मैं बात करूं सर इस चैप्टर में इंपॉर्टेंट क्या है सर, AOA के बारे में पता होना चाहिए, AOA और MOA के बीच का क्या डिफरेंस है ये पता होना चाहिए, AOA में क्या कंटेंट लिखे जाते हैं ये पता होना चाहिए, सर कंस्ट्रक्टिव नोटिस क्या होता है सर, और आपका indoor management क्या होता है, ये 4-5 पॉइंट पता होना चाहिए आपको, कोई दिक्कत नहीं आएगा। हाँ, कंस्ट्रक्टिव नोटिस के केस लॉज पता होना चाहिए और indoor management के जो केस लॉज है, केस लॉज क्या है, जो कोर्ट के जजमेंट आई थी ना पहले, उस जजमेंट के हिसाब से सारी चीजें आगे चलती है। कई बार क्या होता है कि कानून की किताबों में नहीं लिखा होता, तो जो जज होते हैं वो किसी को बेंच मार्क मान के सब चीज पढ़ के देख के समझ के ये फैसला सुना देते हैं, क्योंकि वो लिखा हुआ ही नहीं है बुक्स ऑफ लॉ में, उसने फैसला सुना दिया। तो बाकी के सारे जज क्या करते हैं, उस फैसले को बेस मान के आगे का उसी बेस पे जजमेंट दे देते हैं। जैसे कि एक चैप्टर था हमारा सेमेस्टर, आपके सिलेबस में से हट गया था हमारा एक डिसोल्यूशन, तो डिसोल्यूशन में एक केस लॉ था गार्नियर वर्सेस मुर्रे रूल, शायद आगे तो आप तो पढ़ोगे नहीं आप, तो उसके अंदर एक केस लॉ आता था, वो भी इंग्लैंड का केस था। तो मैक्सिमम आप देखोगे ना केस लॉ इंग्लैंड के मिलेंगे आपको। जैसे आपका पिछली बार एक केस लॉ मैंने बताया था, कौन से वाला, सालोमन वर्सेस सालोमन का, वो भी केस लॉ था। तो कई बार ऐसा आ जाता है इस केस लॉ को जब जजमेंट होता है ना, जिस केस लॉ में जजमेंट होता है ना उसमें भैया पता नहीं क्या आंसर हो सकता है, वो आप सोचोगे वैसा नहीं होगा, उसका अपोजिट हो जाता है। जैसे पहले वाले केस लॉ का जजमेंट आया हुआ था, उसके जजमेंट के हिसाब से क्या था सर के 5-10 लाख का ही पेमेंट कर सकता है, वो जजमेंट है।
उसी के बेसिस पे होगा। तो यहां पे भी आपको कुछ ना जजमेंट पढ़ने पड़ेंगे और just go through read out करना है आपने, सारा समझ में आ जाएगा। तो हमने अभी तक कितने चैप्टर कंप्लीट कर लिया? सबसे पहले nature of company first chapter company पढ़ लिया, काइंड ऑफ कंपनी कर लिया, इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनी कर लिया, इसके बाद एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क ऑफ लॉ कर लिया, इसके बाद मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन कर लिया, और छठा चैप्टर हो गया हमारा कौन सा, ARTICLES OF ASSOCIATION. अगली बार जो मैं चैप्टर अपलोड करूंगा that is मैं अपलोड करने वाला हूं प्रोस्पेक्टस, ये मैं रिकॉर्ड कर लूंगा प्रोस्पेक्टस, और इसके बाद शेयर कैपिटल। जैसे ही प्रोस्पेक्टस और शेयर कैपिटल हम कर लेते हैं, हमारा 50 नंबर तक का लगभग कंपनी लॉ खत्म हो जाता है, क्योंकि मेन हमारा शेयर कैपिटल तक रहता है। तो चलिए आज की क्लास को यहीं वाइंड अप करते हैं। होपफुली आप सभी को समझ में आ गया होगा ये केस लॉ, बाकी लॉ। अगली क्लास के अंदर अकाउंट्स ही स्टार्ट करने वाले हैं। कंपनी लॉ जब भी अलग से करूंगा आपको इन्फॉर्म कर दूंगा मैं अकाउंट्स के अंदर, क्योंकि ये थोड़े से थ्योरी आगे टच में आ जाएगा, तो मैं इसलिए सोच रहा हूं पहले इसको थोड़ा सा बैकअप कर दूं तो आपको इजीली समझ में आएगा। तो अगली क्लास में अकाउंट्स में या तो फिफ्थ यूनिट स्टार्ट कर लेंगे या दो स्टैंडर्ड पेंडिंग है AS 17 और AS 19, वो दोनों एक साथ खत्म हो जाएगा आपका। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के अंदर। किसी का कोई डाउट?